नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार comics, CHALAK THUG। CHALAK THUG। बहुत समय पहले किसी नगर में सोमदत्त नाम का एक ठग अपनी बूढ़ी माँ के साथ रहा करता था। उसके पिता का बहुत समय पहले ही देहांत हो चुका था। अतः सोमदत्त काफी समय से ठगी के काम से ही अपना और अपनी माँ का गुजर बसर करता आ रहा था। एक दिन जब सोमदत्त ने अपनी माँ को बहुत उदास बैठे देखा तो, माँ, मेरी अच्छी माँ, आज तो इतनी उदास क्यों है? क्या मुझसे कोई भूल हुई है अथवा घर में तुझे कोई कष्ट है? ऐसी कोई बात नहीं है बेटा, मेरी उदासी का कारण तो कुछ और है। छोड़, तू जानकर क्या करेगा? नहीं माँ, तू मुझे बता, मैं हर संभव प्रयास करके तेरी उदासी दूर करने का प्रयत्न करूँगा। तो सुन, मेरी उदासी का एक ही कारण है, वह यह है कि मेरे मरने के बाद तू किस प्रकार भोजन बनाकर खाएगा, कौन तेरी देखभाल करेगा? यदि मेरे सामने ही तेरे लिए रोटी बनाने वाली आ जाती तो अच्छा होता, लेकिन तू है कि मेरी कभी कुछ सुनता ही नहीं। यदि तेरी उदासी का कारण सिर्फ यही है तो तू चिंता मत कर, मैं वायदा करता हूँ कि जल्दी ही तेरे लिए एक सुंदर सी बहू ले आऊँगा। सच बेटा? हाँ माँ। अब तू झटपट खाना दे, मुझे धंधे पर जाना है। तू हाथ मुंह धो बेटा, तब तक मैं तुझे खाना परोसती हूँ। शीघ्र ही माँ ने उसके आगे खाना परोस दिया। वाह माँ, आज तो तूने बड़ा ही स्वादिष्ट भोजन बनाया है, लगता है आज काफी तगड़ा माल हाथ लगेगा। और पेट भर भोजन करने के पश्चात सोम ठगी करने के लिए घर से निकल पड़ा। बेटा, अपना ध्यान रखना, कोई खतरनाक काम मत करना। तू जरा भी चिंता न कर माँ, खतरा तो तेरे बेटे के निकट भी नहीं फटकता। चलते चलते वह एक सर्राफ के पास पहुंचा। मुझे एक अच्छा और कीमती हार चाहिए सेठ जी, क्या आपके पास मिलेगा? हाँ हाँ, क्यों नहीं श्रीमान, आप बैठिए, मैं अभी दिखाता हूँ। वाह, लगता है खूब तगड़ा ग्राहक है, इससे कम से कम सप्ताह भर की कमाई जरूर हो जाएगी। शीघ्र ही सेठ ने उसे बहुत से कीमती और सुंदर हार दिखा डाले, जिनमें से सोम ने एक पसंद किया। इस हार की क्या कीमत होगी सेठ जी? केवल दस हजार रुपये श्रीमान जी। ठीक है, यह लो दस हजार रुपये और इसकी रसीद लिख दो। अभी लीजिए श्रीमान। सेठ ने रुपए लेकर तुरंत उसे रसीद लिखकर दे दी। यह लीजिए रसीद श्रीमान जी। सोमदत्त दुकान से बाहर निकलकर एक निर्जन स्थान पर पहुंचा और वह हार उसने एक पेड़ की खो में छिपा दिया। उसके बाद वह पुनः उसी सर्राफ की दुकान पर पहुंचा। अरे आप आइए आइए, कहिए मैं आपकी फिर क्या सेवा करूं?
सेठ जी, हमारी पत्नी और साली को आपका वह हार बहुत पसंद आया। हमारी साली साहिबा भी उसी तरह का हार लेने की जिद कर बैठी हैं, इसलिए हमें दोबारा आपकी दुकान पर आना पड़ा। हे हे हे। अजी श्रीमान, आप ही क्या, हमारे यहाँ से जो भी एक बार आभूषण खरीद लेता है वह कभी किसी दूसरी दुकान पर नहीं जाता, बार बार हमें ही सेवा का अवसर देता है। आप बैठिए, मैं अभी आपकी खिदमत में ठीक वैसा ही हार पेश करता हूँ। आहा, लगता है आज लक्ष्मी जी मुझ पर अत्यधिक मेहरबान हैं। किसी ने ठीक ही कहा है, अल्लाह मेहरबान तो गधा पहलवान। बहुत खुश है बेचारा, लेकिन अफसोस जल्दी ही इसकी सारी खुशियां हवा में उड़ जाएंगी। शीघ्र ही। यह लीजिए श्रीमान, ठीक वैसा ही हार है। बहुत खूब, इसे भी जरा डिब्बे में पैक कर दीजिए। अभी लीजिए। सेठ ने उस हार को एक बक्स में पैक करके सोम को थमा दिया। धन्यवाद सेठ जी, अब मुझे इजाज़त दीजिए। ज़रूर ज़रूर श्रीमान, लेकिन कृपया इसकी कीमत तो अदा करते जाइए। क्या मतलब? कीमत तो मैं आपको पहले ही दे चुका हूँ, पूरे दस हज़ार रुपये। अब आप मुझसे किस बात की कीमत मांग रहे हैं? क्या? लेकिन श्रीमान, वह तो आपने पहले हार की कीमत दी थी, इसकी नहीं। क्या बकते हो? पहले मैंने तुमसे कौन सा हार खरीदा है? मैंने तो तुमसे यही हार खरीदा है जिसके पैसे मैंने तुम्हें दे दिए हैं और तुम उसकी रसीद भी लिख चुके हो। खामोश! सेठ ने क्रोध में भरकर तुरंत सोम को बाजू से थाम लिया। तुम धूर्त, मक्कार, चालाक इंसान मुझे इस तरह नहीं ठग सकते। या तो मुझे मेरा हार वापस करो अथवा इसके पैसे दो। अरे धूर्त, तू मुझे बेईमान कहता है और एक हार के दो दो बार पैसे मांगता है। छोड़ मेरा बाजू, वरना अंजाम ठीक नहीं होगा। सोम की बात सुनकर सेठ का धैर्य जवाब दे गया और अभी तेरा दिमाग ठीक रास्ते पर लाता हूँ बेईमान। धड़ाक! सेठ का घूसा खाकर सोम जमीन पर गिरा, लेकिन फिर तुरंत ही उठकर वह भी सेठ पर झपटा। बेईमान, आज मैं तेरी अकल ठिकाने लगाकर छोड़ूंगा ताकि तू फिर इस तरह किसी को मूर्ख न बना सके। आह! दोनों में झगड़ा और मार पिटाई होते देख पड़ोसी दुकानदार और राहगीर सभी वहां इकट्ठे हो गए। हार दे या हार की कीमत, वरना मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला। अरे बेईमान दुकानदार, एक हार की दो दो बार कीमत मांगता है, मैं तुझे पुलिस के हवाले कर दूंगा। उनके बीच झगड़ा बढ़ता देख किसी ने पुलिस को फोन किया और शीघ्र ही पुलिस वहां पहुंच गई। ए, तुम दोनों के बीच क्या झगड़ा है? कैसा हंगामा मचा रखा है यहाँ? हुजूर, इसने मुझसे दो हार खरीदे, एक के पैसे दिए हैं, दूसरा मुफ्त में ही ले जाना चाहता है। यह बेईमान झूठ कहता है थानेदार साहब, मैं एक शरीफ आदमी हूँ, इसलिए यह मुझे ठगना चाहता है। मैंने इससे केवल एक ही हार खरीदा है, जबकि यह मुझसे दो हार के पैसे ऐंठना चाहता है। हम्म, मामला कुछ पेचीदा लगता है।
सिपाहियों, इन दोनों को कोतवाली ले चलो, वहीं मैं इनसे पूछताछ करूंगा और झूठ और सच का फैसला करूंगा। जो आज्ञा हुजूर। दोनों को कोतवाली लाया गया। हम्म, अब बताओ सेठ कि किस्सा क्या है? हुजूर, इस आदमी ने मुझसे एक हार खरीदा, उसकी कीमत देकर इसने मुझसे रसीद लिखवाई और चला गया। कुछ देर बाद यह दोबारा मेरी दुकान में आया। फिर सेठ ने थानेदार को सारा किस्सा कह सुनाया। सेठ की कहानी सुनकर कोतवाल सोमदत्त की ओर पलटा। क्यों रे, क्या सेठ सच कह रहे हैं? यह धोखेबाज बिल्कुल झूठ बोल रहा है कोतवाल जी। मैं परदेसी आदमी हूँ, मेरा इस देश में अपना कोई मिलने वाला भी नहीं जिसे मैं वह पहला हार दूं। मैंने इस दुकानदार से यही एकमात्र हार खरीदा और इसकी रकम देकर इससे दस हजार की रसीद लिखवा ली। लेकिन जब मैं कुछ और हारों को देखकर वापस जाने लगा तो यह मुझसे इस हार की कीमत दोबारा मांगने लगा। विश्वास ना हो तो आप मेरी तलाशी ले लीजिए। मेरे पास इस हार के अलावा न तो कोई दूसरा हार है और न ही पैसे हैं। कोतवाल ने सोम की तलाशी ली। तलाशी में वास्तव में सोम की जेब से एक फूटी कौड़ी भी नहीं निकली और न ही दूसरा हार निकला। अरे बेईमान सेठ, तू इस शरीफ इंसान पर झूठा दोष मरता है। इसके पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं, फिर यह तेरे पास दूसरा हार खरीदने क्यों आएगा? जा, भाग जा यहाँ से, वरना तुझे जेल में सड़ा दूंगा। और कोतवाल ने सर्राफ को डांट फटकार लगाकर सोमदत्त को घर जाने की इजाजत दे दी। बेचारा सर्राफ रोता धोता अपने घर की ओर चल दिया और सोम हंसी खुशी उस स्थान की ओर जहां उसने पहला हार छिपाया था। फिर उसने पेड़ की उस खोह से जहां पहला हार छिपाया था वह हार निकाला और सीधा अपने घर पहुंचा और दोनों हार अपनी मां के सुपुर्द कर दिए। उन कीमती हारों को देखकर मां भी अति प्रसन्न हुई। वाह, अब तो तुम्हें महीनों तक कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी बेटा। बस अब सुंदर सी बहू घर ले आ। वह भी आ जाएगी माँ, बस थोड़ा सा धन और जोड़ने दे। उस रात खा पीकर सोमदत्त आराम से सोया। अगले दिन सुबह वह उठा और सीधा बाजार में एक हलवाई की दुकान पर पहुंचा। लाला, जरा सेर भर जलेबी तो देना। अभी लो भाया। हलवाई ने एक सेर जलेबी तोलकर सोम को दे दी। यह लो बीस रुपए लाला। बहुत बहुत धन्यवाद भाया। पैसे दे और जलेबी ले सोमदत्त शहर से बाहर की ओर चल पड़ा। शहर से बाहर निकलकर वह सुनसान मार्ग पर पहुंचा। हाँ, यह बबूल का पेड़ शिकार फांसने के लिए ठीक रहेगा। फिर सोमदत्त ने बबूल के पेड़ पर चढ़कर लगभग तीन पाव जलेबी बबूल के कांटों में छेद छेद कर लगा दी। वाह, इस पेड़ पर कितनी सुंदर लग रही हैं ये जलेबियां। उसके बाद वह पेड़ से नीचे उतरा और उसी मार्ग पर कुछ आगे चलकर एक स्थान पर बैठकर बाकी की पाव भर जलेबियां धीरे धीरे कुतर कुतर कर खाने लगा। कुछ देर बाद एक राहगीर जो घोड़ी पर सवार था वहां से गुजरा। अरे भाई, जरा रुकना तो। राहगीर घोड़े से उतरकर सोमदत्त के पास पहुंचा। तुमने मुझे क्यों बुलाया भाई?
भाई, तुम्हारे चेहरे से लगता है कि तुम काफी लंबा सफर करके आ रहे हो, शायद थके व भूखे भी हो। लो, थोड़ी सी जलेबियां खाओ और कुछ आराम कर लो। राहगीर वास्तव में काफी थका व भूखा था। उसने सोम से जलेबी लेने में कोई आनाकानी नहीं की। भाई, इस निर्जन स्थान पर तुम्हें ये जलेबियां कहाँ से मिली? यहाँ तो दूर दूर तक किसी हलवाई की दुकान का नामो निशान तक नहीं। अरे भाई, यह जलेबियां मैंने किसी दुकान से नहीं खरीदी, बल्कि पास ही के एक पेड़ से तोड़ कर लाया हूँ। क्या कहा? जलेबियां किसी पेड़ पर लगी हुई हैं? हाँ भाई, और वह पेड़ यहाँ से कुछ दूर बाईं ओर है। सुनकर राहगीर मन ही मन प्रसन्न होता हुआ बोला, सुनो भाई, मुझे बड़े जोरों से भूख लगी है, मैं भी अपने लिए जलेबियां तोड़ लाता हूँ। क्या तब तक तुम मेरी घोड़ी पर नजर रखोगे? हाँ हाँ, क्यों नहीं, लेकिन जरा जल्दी लौटना। राहगीर सिर हिलाकर तुरंत सोम की बताई दिशा की ओर चल पड़ा। शीघ्र ही वह उस बबूल के पेड़ के नीचे जा पहुंचा जहां सोम ने जलेबियां लटका रखी थी। वाह, यहाँ तो वास्तव में जलेबियां पेड़ पर लटक रही हैं। सच, ऐसा अद्भुत पेड़ मैंने जीवन में आज तक नहीं देखा। फिर राहगीर पेड़ पर चढ़कर जलेबियां तोड़ने लगा। हैं तो थोड़ी, लेकिन मेरा पेट खूब अच्छी तरह भर जाएगा। जब सारी जलेबियां तोड़कर वह उस स्थान पर पहुंचा जहां सोमदत्त और अपनी घोड़ी को छोड़कर गया था। अरे, वह सज्जन कहाँ गया और मेरी दुर्लभ घोड़ी? अरे भाई, कहाँ हो तुम? परंतु जब काफी आवाजें लगाने और आसपास खोजने के बावजूद भी उसे सोमदत्त और अपनी घोड़ी कहीं नहीं मिली, तो उसे यह समझते देर नहीं लगी कि वह ठग के हाथों ठगा गया है। हाय, मैं लुट गया, बर्बाद हो गया। वह जरूर कोई ठग था जो जलेबियों का लालच देकर मेरी दुर्लभ घोड़ी ले गया। और वह रोता बिलखता पैदल ही अपने घर की ओर चल पड़ा। इधर सोमदत्त राहगीर को ठग कर उसकी घोड़ी पर सवार हो एक तरफ उड़ा चला जा रहा था। अचानक सामने से उसे एक बुढ़िया और एक लड़की पैदल आती हुई दिखाई दी। वाह, कितनी सुंदर लड़की है, माँ को बहू चाहिए, क्यों ना मैं इसे ही अपनी दुल्हन बना लूं। माई, तुम पैदल चलने के कारण थक गई होंगी, इसलिए तुम मेरी घोड़ी पर बैठ जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूंगा। नहीं बेटा, मैं इतनी नहीं थकी। हाँ, अगर तुम मेरे साथ उपकार करना ही चाहते हो तो मेरी बेटी को थोड़ी दूर तक बिठाकर ले चलो। मेरी बेटी को पहली बार इतनी दूर तक पैदल चलना पड़ रहा है। मुझे कोई ऐतराज नहीं है माई, ठहरो, मैं अभी इसे सहारा देता हूँ। तेरा भला हो बेटा। सोम नीचे उतरा और उसने बुढ़िया की लड़की को, जिसका कि नाम शिखा था, सहारा देकर घोड़े पर चढ़ा दिया।
उसके बाद वह स्वयं भी घोड़े पर सवार हुआ और बुढ़िया के साथ साथ उसके घर की ओर चल पड़ा। चलते चलते बुढ़िया ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है बेटा? मुझे जमाई बाबू कहते हैं माई। कहने के साथ ही सोमदत्त ने घोड़ी को एड़ लगाई और उसे सरपट अन्य दिशा में दौड़ा दिया। अपनी लड़की को इस तरह भगा लिए जाते देख बुढ़िया चीखने चिल्लाने लगी, हाय राम, अरे कोई पकड़ो उसे, जमाई बाबू मेरी लड़की को भगाए लिए जा रहा है। बुढ़िया की चीख पुकार सुनकर कुछ आते जाते लोग उसके इर्द गिर्द एकत्रित हो गए। क्या हुआ माई, तुम इस तरह क्यों चीख चिल्ला रही हो? अरे कोई मेरी बेटी को बचाओ, वह जमाई बाबू का बच्चा मेरी बेटी को जबरदस्ती भगा कर ले गया है। अरे तो इसमें रोने धोने की क्या बात है माई, उसे तुम्हारा जमाई लाल ही तो ले गया है, कोई दूसरा नहीं। जाओ माई, जाकर आराम से अपने घर सो। भला पति अपनी पत्नी को अपने साथ नहीं ले जाएगा तो और कौन ले जाएगा? बुढ़िया ने लोगों को काफी समझाने की कोशिश की, लेकिन किसी ने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया और सब उसे पागल समझकर हंसते हुए वहां से चले गए। बेचारी बुढ़िया केवल अपना सर धुनकर रह गई। शिखा को लेकर सोम सीधा अपने घर अपनी माँ के पास पहुंचा। माँ, तुम हमेशा बहू के लिए कहती थी ना, लो मैं अब तुम्हारे लिए सुंदर सी बहू ले आया हूँ। आहा, कितनी सुंदर है, मेरी सारी चिंताएं दूर हो गई। बेटा, आज मुझे एक वचन और दो। बोल माँ, क्या वचन चाहती है तू? मुझे यह वचन दे कि आज से तू कभी ठगी और बेईमानी नहीं करेगा और हमेशा एक नेक इंसान की तरह मेहनत और मजदूरी करके हम सबका पेट भरेगा। ठीक है माँ, मैं तुम्हें यह वचन भी देता हूँ। सुनकर माँ के साथ साथ शिखा भी मन ही मन प्रसन्न हो उठी। शिखा को भी मन ही मन सोमदत्त भा गया था, इसलिए उसने सोम से विवाह करने में कोई आनाकानी नहीं की और सोम उससे विधिवत विवाह कर एक नेक इंसान की तरह मेहनत मजदूरी करके माँ और पत्नी के साथ आनंद पूर्वक जीवन व्यतीत करने लगा। तो यह थी manojcomics की एक मज़ेदार comics. ऐसी ही मज़ेदार comics के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।